दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि जो रूम हीटर्स हैं क्या वो बंद कमरे में नहीं इस्तेमाल करने चाहिए? आखिर कमरे में जब हम रूम हीटर इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा क्यों कहा जाता है कि भाई एक बाल्टी भर पानी भर के रख लो, परात में पानी रख लो? कौन सा रूम हीटर बढ़िया होता है, कौन सा बेकार होता है, कौन सा खरीदना चाहिए, इन सारी चीजों के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। देखो, मार्केट में मेनली ना कुछ तरीके के ही रूम हीटर आते हैं। जो पहला होता है जिसे हैलोजन, क्वार्ट्ज या इंफ्रारेड हीटर भी कहा जाता है। इसमें रॉड्स होती हैं लेकिन वो टंगस्टन का वायर या कॉइल नहीं होती। ये दिखने में शीशे जैसी लगती हैं। और ये जो हीटर्स होते हैं ना, रूम हीटर्स होते हैं, ये सबसे कम बिजली लेते हैं। जैसे कि 400 वाट, 800 वाट, इतने वाट में आ जाते हैं ये। ये बिजली बचाते हैं, लेकिन ये एक बड़े रूम के लिए सूटेबल नहीं होती क्योंकि इनकी इतनी हीट नहीं होती। ये इंफ्रारेड, क्वार्ट्ज ऐसे रूम हीटर होते हैं। रॉड होती है ऐसी जो लाल होती है, लेकिन एक्चुअली वो मेटल की नहीं बनी होती, वो कुछ शीशे जैसी बनी होती है। सो उसकी हीट भी थोड़ी सी कम होती है, लेकिन बिजली बचाती है। अब देखो, हीटर है तो भाई ये ऑक्सीजन और आपकी ह्यूमिडिटी को कम तो करता ही है, ये बात सही है। तो भाई ऐसा क्यों कहा जाता है कि भाई आपको रूम हीटर जलाकर बंद कमरे में नहीं सोना चाहिए? तो कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग हो जाती है, इससे कि क्या दम घुट जाता है, जिससे स्लीप डेथ भी हो जाती है, यानी कि लोग सोते सोते मर जाते हैं क्योंकि ऑक्सीजन की कमी होगी, कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा, कमरा आपका बंद है, खिड़की आपने खोली नहीं है because winter है, आप बाहर की ठंड अंदर नहीं आना देना चाहते। अब तो नॉर्थ इंडिया में तो तबाही मच रही है, इतनी ठंड हो रही है, 1.9 डिग्री सेल्सियस, ओह माय गॉड। तो ज्यादातर घरों में रूम हीटर चल रहा है। सो इससे बच के रहें, बिल्कुल भी बंद कमरे में रूम हीटर ऑन करके सोते ही ना रह जाएं, नहीं तो आप सोते ही रह जाओगे। अगला तर्क ये बनता है कि आपको बाल्टी भरकर क्यों रखना चाहिए, इसे मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी बढ़ते हैं हम सेकंड टाइप के रूम हीटर के बारे में, जो कि आपका होता है ब्लोअर। अब ये क्या होता है, इसे हीट कन्वेक्टर, हीट कन्वर्टर या हीट ब्लोअर भी कहा जाता है। ये थोड़ा सा महंगा आता है, सस्ता नहीं आता है ये। ये 3000, 4000, 2200 ऐसे शुरू होते हैं ये। इसमें बिजली बहुत ज़्यादा लेते हैं, ये 2 किलो वाट तक होते हैं और इसमें एक स्प्रिंग होती है अंदर, पीछे एक ब्लोअर होता है। ये इस्तेमाल करनी चाहिए रूम को क्विकली हीट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर एयर का सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। सो ऐसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है कि आगे आपका हीटिंग के लिए स्प्रिंग्स हैं जो हीटर वाली गर्म होती है और पीछे से ब्लोअर हवा फेंक रहा है, तो जल्दी जल्दी हवा उसमें सर्कुलेट हो रही है और तुरंत आपका कमरा जो है गर्म हो जा रहा है। ये बिजली ज़्यादा लेता है लेकिन आपका रूम जल्दी गर्म करता है। और एक और चीज़ करता है, ये आपके कमरे को जल्दी ड्राई करता है, मतलब ह्यूमिडिटी को ये एकदम गिराता है, यानी कि आपके कमरे में जो हवा है उसके अंदर जो नमी है, उसमें जो मॉइस्चर है, उस हवा में जो पानी है, उसको ये जल्दी खत्म करता है, बिकॉज ये हवा को सर्कुलेट कर रहा है। इससे क्या होता है, आपका स्किन, आपकी स्किन ड्राई होती है, आपकी आंखें ड्राई होती हैं और आपका गला ज्यादा सूखने लगता है। सो अगर ये प्रॉब्लम हो रही है तो ये आपको शायद इसी रूम हीटर की वजह से हो रही है। इसके फायदे भी हैं और इसके नुकसान हैं। ऑक्सीजन और ह्यूमिडिटी तो हर रूम हीटर खत्म करता है, लेकिन ये जो ब्लोअर वाला होता है ये सबसे ज्यादा खत्म करता है। अब आगे बढ़ते हैं कॉइल वाले जो हीटर, मतलब जो कॉइल वगैरह लगी होती है उसमें, देखो इसका क्या है कि इलेक्ट्रिक शॉक लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो चिल्ड्रंस के लिए, बच्चों के लिए तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं होता। हीट बहुत अच्छी प्रोवाइड करता है, ज़्यादा हीट प्रोवाइड करता है, वो एक्सट्रीम हीट चाहिए तो ये जो लाल होने वाले जो हीटिंग वाले हैं वो सबसे बढ़िया होते हैं। लेकिन बिजली भी उसी हिसाब से लेते हैं, ये बड़े कमरों के लिए बहुत बढ़िया होते हैं। और इसमें क्या है कि आप इसे स्केल कर सकते हो। मैंने तो ऐसे रूम हीटर भी देखे जो चार किलो वाट के होते हैं। ठीक है, बिजली का bill is another factor, but जल्दी गर्म करते हैं। चार किलो वाट अगर आप चलाते हो तो आपका मीटर भी उसी हिसाब से होना चाहिए और आपकी बिजली का बिल बहुत ज़्यादा ही देना पड़ेगा आपको, समझ रहे हो। इसका मतलब है आप लिटरली दो एसी एक साथ चला रहे हो, तो आपके घर की वायरिंग भी वैसी होनी चाहिए। रूम हीटर चलाने के लिए कुछ और बातें ध्यान में रखनी चाहिए कि आपको उसको डायरेक्ट वॉल सॉकेट में लगाना चाहिए, कोई एक्सटेंशन कॉर्ड इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। आप जिस भी वॉल सॉकेट में लगा रहे हैं मेक श्योर वो 16 एम्पियर से ऊपर ही हो। अगर वो आप पावर वाला प्लग नहीं है, बड़ा वाला प्लग जो हैवी वाला प्लग होता है जो 16 एम्पियर का होता है, अगर वो नहीं है तो शॉर्ट सर्किटिंग के चांस बहुत ज्यादा रहते हैं। अगर आप रूम हीटर चलाते हो और उसमें प्लग इस्तेमाल नहीं करके डायरेक्ट तार वगैरह लगाते हो तो भी स्पार्क हो सकता है, आपके घर में आग भी लग सकती है, आपकी वायरिंग भी खराब हो सकती है और आपको भारी नुकसान हो सकता है। अगर आप रूम हीटर को नमी वाले एरिया में, यानी कि बाथरूम के अंदर, टॉयलेट के बाहर या आपके ज़मीन पर अगर पानी पड़ा हुआ है, ऐसी जगह पर अगर आप रूम हीटर इस्तेमाल करते हो तो आपको करंट लगने का खतरा भी हो सकता है, आपको बहुत परेशानी हो सकती है। रूम हीटर्स को अगर आप बेड पे रखकर चलाते हो तो जो ब्लोअर वगैरह होता है, हालांकि कोई टेंशन नहीं है देखने के लिए क्योंकि यार आप चला ही रहे हो, लेकिन ये एक अप्लायंस है, इलेक्ट्रिक अप्लायंस है, कब इस पे स्पार्क लग जाए, कब ये जल जाए, और ये हैवी अप्लायंस है, मतलब ज़्यादा बिजली लेता है, बहुत पावर लेता है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके बेड में आग पकड़ ले अगर आपने अनअटेंडेंट छोड़ दिया। रूम हीटर्स को कभी भी आंखों से ओझल नहीं रखना चाहिए, चला के छोड़ के कहीं नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर हादसे तभी होते हैं जब आप रूम हीटर को देख नहीं रहे होते या जब आप रूम हीटर ऑन करके सो गए होते हो। एक और रूम हीटर आता है जिसे ऑयल बेस्ड रूम हीटर कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो हीटिंग है वो अंदर पाइप्स में या ट्यूब्स में ऑयल भरा होता है और ये ऑयल गर्म होता है, फिर वो ऑयल जो गर्म हो रहा है अंदर ट्यूब के अंदर, वो फिर उसको हीटिंग एलिमेंट को हीट करती है, देन आपका रूम हीट होता है। इसका फायदा ये होता है कि ये आपके रूम की ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन को ज़्यादा खत्म नहीं करता, बहुत कम करता है, क्योंकि इसमें पहले ऑयल गर्म हो रहा होता है और वो एक लिमिट तक ही गर्म होता है। इसका यह भी फायदा होता है कि जब आपकी बिजली चली भी जाती है या आपने बंद भी कर दिया तो भी ये बहुत वक्त तक आपके कमरे को गर्म रखता है, जस्ट बिकॉज उसका पहले मतलब जो ऑयल है वो हीट होता है और ऑयल हीट हो जाता है धीरे धीरे, उसको मतलब कूल डाउन होने में भी उसको टाइम लगता है। ऐसा नहीं है कि वो तुरंत गर्म हो गया तुरंत, नहीं, ऐसे धीरे धीरे गर्म होगा और धीरे धीरे ही वो ठंडा होता है। सो वो आपको बहुत देर तक आपके कमरे को गर्म रखता है। बच्चों के हिसाब से देखा जाए, हेल्थ के हिसाब से देखा जाए तो बहुत अच्छा होता है, बट ये बहुत महंगा आता है। इसकी शुरुआत ही पाँच हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, बारह हज़ार से होती है। ये बहुत महंगे हीटर्स होते हैं। सो, देखो भाई, ये जो भी आप रूम हीटर इस्तेमाल कर रहे हो ना, कृत्रिमिक रूप से आर्टिफिशियली अपने कमरे को गर्म कर रहे हो, इस तरह की हीट आपके लिए कभी भी अच्छी नहीं हो सकती लंबे पीरियड ऑफ टाइम के लिए।
ठीक है, बहुत ज्यादा ठंड है, बैठे हैं, हाथ ताप लिए, हाथ सेक लिए, या बैठ के कुछ काम कर रहे हैं, उस दौरान जला लिया, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि रात को जलाकर आप सो गए, इससे आपकी मौत भी हो सकती है। अब लास्ट में मैंने जैसे प्रॉमिस किया था कि बाल्टी भर के रखने का क्या साइंस है, क्या टेक्नोलॉजी है इसके पीछे। देखो, मैंने जैसे कहा था कि ऑक्सीजन लेवल और ह्यूमिडिटी को कम करता है आपका रूम हीटर। ऑक्सीजन का तो आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन ह्यूमिडिटी का कर सकते हो। इसके लिए छोटे-छोटे डिवाइस आते हैं जो कि भाप छोड़ते हैं इसे, जिसे ह्यूमिडिफायर कहते हैं। यानी कि आपके कमरे में वो भाप छोड़कर आपके कमरे के जो मॉइस्चर लेवल है उसको बढ़ा देते हैं। जब कमरे में मॉइस्चर नहीं होता ना, तो आपका गला खराब होने लगता है, आपकी नाक बंद होने लगती है, क्योंकि आपके जो अंदर नाक के अंदर जो आपकी वॉल्स हैं स्किन की, वो ड्राई होने लगती है, उसको मॉइस्चर नहीं मिल पाता, उसमें इरिटेशन होने लगती है, गला खराब, नाक खराब, आंख खराब, स्किन खराब होने लगती है, उसको वो रिपेयर करता है। जिन लोगों के पास ह्यूमिडिफायर नाम का वो डिवाइस नहीं होता, जो गैजेट नहीं होता, तो वो लोग बाल्टी भर पानी रख देते हैं, क्योंकि अगर कमरा गर्म हो रहा है तो जो पानी है वो इवेपोरेट होता है, होता है। ये आपको होते हुए दिखता नहीं है क्योंकि ये बहुत कम लेवल पे इवेपोरेट यानी भाप बन रहा होता है, लेकिन पानी भाप बन रहा होता है। जब आप वाटर सरफेस रखते हैं, पानी रखते हैं, तो उसमें से भाप निकलती है इनविजिबल, आपको दिखती नहीं है, जो कि आपके कमरे के जो ह्यूमिडिटी लेवल है उसको मेंटेन करके रखती है। सो, इसका ये साइंस है कि बाल्टी रखने से अलावा अगर आप कोई परात रख के उसमें पानी रख दें तो जो पानी का सरफेस एरिया है वो ज़्यादा बढ़ रहा है। सो दैट मीन्स ज़्यादा पानी इवेपोरेट होगा और आपकी ह्यूमिडिटी लेवल बहुत जल्दी मेंटेन होगी। हाँ, ये बिल्कुल सही है, आप पानी रख सकते हैं, लेकिन मेक श्योर उस पानी को इलेक्ट्रिक अप्लायंस से दूर रखें। ये नहीं कि आप रूम हीटर के ऊपर ही पानी की बाल्टी रख दें, नहीं, अलग किसी कोने में रखें और ऐसा रखें कि वो छलके नहीं, कोई बच्चा ना मारे, गिरे ना पानी, इस चीज़ का ध्यान रखें। और एक प्याले में या बड़ी परात में से पानी भरकर रखना एक सही बात हो सकती है। इसके पीछे क्या साइंस है ये मैंने आपको बता दिया। आप चाहें तो कोई तौलिया गिली करके भी रख सकते हैं, बट उससे बदबू वगैरह आ सकती है, सो वो बदबू से अगर झेल सकते हो तो देख लो भाई। बाकी वाटर सरफेस, वाटर होना चाहिए, वाटर बॉडी होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। अगर आपको वीडियो मतलब कुछ नया जानने को मिला ना सर्दियों में, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, क्योंकि ये जानकारी ना हर घर तक पहुंचनी चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ सब रूम हीटर वगैरह चल रहे हैं। अब ये सेम चीज़ अप्लाई होती है जो लोग कोयला गर्म करके, आग गर्म करके घर में रख लेते हैं परात में, वो सेम चीज़ लागू होती है, वो तो और ज़्यादा डेंजरस होती है क्योंकि उसमें और बहुत ज़्यादा पॉइजनस गैसेस वगैरह निकलती हैं। सो उस चीज़ को भी आपको अवॉइड करना चाहिए। आधा घंटा एक घंटा रख लिया ठीक है, लेकिन उसको रख के सोना नहीं चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज है जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.